Hey guys, welcome to Garam gossip channel. आज मैं आपको Finestkind movie का रिव्यू और hot scenes के Timing के बारे में बताने वाला हूँ। पहले आते हैं Castline के ऊपर, फिर हम बात करेंगे इस फिल्म के डिटेल्स पर। उसके बाद हम जाएंगे आपके पसंदीदा टॉपिक पे, जो है hot scenes के Timing के ऊपर। लास्ट में जाएंगे उसके Storyline के ऊपर। पहले हम जाएंगे उसके Castline के ऊपर। इस मूवी में Jenna Ortega ने मेबेल का रोल प्ले किया है। अब हम आएंगे उसके डिटेल्स के ऊपर। ये मूवी रिलीज हुई थी 15 दिसंबर 2023 में। ये आपको crime drama thriller style genre में मूवी देखने के लिए मिलेगी। अभी तो ये आपको इंग्लिश इस भाषा में आपको मिलेगी। अगर आपको देखना है मूवी को तो आपको Amazon Prime OTT platform पर देखने के लिए मिलेगी। इसकी IMDb rating है 6/10 में से। ये मूवी पूरी 2 घंटा 6 मिनटे की है। अब आते हैं आपके पसंदीदार पड़ाव पर, वो है hot scenes के Timing के ऊपर। पहले आता है 33 मिनट 30 सेकंड पर Jenna Ortega का पैशनेट किसिंग सीन और पैशनेट पिटिंग सीन दिखाया गया है। उसके बाद 38 मिनट 25 पर Jenna Ortega का पैशनेट किसिंग सीन दिखाया गया है। उसके बाद 1 घंटा 11 मिनट 10 सेकंड पर Jenna Ortega passionate kissing scene दिखाया गया है। आखिर में 1 घंटा 52 मिनट 35 सेकंड पर Jenna Ortega का एक पैशनेट किसिंग सीन दिखाया गया है। अब जाते हैं आखिर पड़ाव पर, वो है Web Series की कहानी या Storyline इंग्लिश में।
स्टोरी चालू होती है जहाँ पर हमें चार्ली और टॉम ये दोनों भाई दिखाए जाते, जो हाफ भाई होते हैं। उनके बीच एक ब्लड रिलेशन होता है, पर डायरेक्टली नहीं, इनडायरेक्टली। तो यहाँ पर हमें देखा जाता है कि चार्ली टॉम के पास चला जाता है अपने पैशन को लेकर, क्योंकि उसका पैशन सी था, फिशरमैन बनना था। उसको अपने पिताजी की फर्म में ज्वाइन नहीं करना था, जो लॉ फर्म थी उसको अपना एजुकेशन भी लॉ में नहीं करना था। जहाँ पर वो अपने भाई टॉम के पास चला जाता है, जिसके पास एक बोट होती है, बोट का नाम फाइनेस्ट होता है, जहाँ पर ये बोट अपने उसके पिताजी की थी, जहाँ पर वो सालों साल उस बोट पर शिपिंग कर रहे थे। जहाँ पर हमें देखा जाता है कि अब टॉम और चार्ली फिशिंग के लिए निकल जाते हैं। पहली बार जब वो एक बोट को लेकर जाते हैं, तब वो बोट में इंजन फेल्योर की वजह से वो समुद्र में ही कूद जाते हैं और वहाँ पर एक सिक्योरिटी ऑफिसर आकर उनको बचा लेते हैं। बचाने के बाद वो बहुत ज़्यादा हैप्पी होते कि वो बच गए, इस वजह से वो खुशियाँ मनाते हैं। जहाँ पर उसकी बहन के साथ या वहाँ पर एक लड़की के साथ उस चार्ली का टाका बीत जाता है, जहाँ पर हमें पता चल जाता है कि दोनों भी एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील कर रहे थे, बहुत अच्छा फील कर रहे थे, इसलिए वो डेट करना चालू करते हैं। डेट करते करते वो इतना सीरियस होते हैं आप दोनों के रिलेशनशिप में कि वो सब कुछ भूल कर अब आगे बढ़ना चाहते हैं। दूसरी साइड पर हमें पता चल जाता है कि चार्ली के पिताजी उसको लेने के लिए आते हैं, जहाँ पर वो बहुत सारी चीज़ों के बारे में उसे बताते हैं कि इसमें सब कोई भी फ्यूचर नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल फील नहीं करेगा, तुम मेरे साथ लॉ फर्म में आ जाओ, मैं तुझे बहुत अच्छे काम दिलाऊंगा, बहुत सारे पैसे भी है इसमें और सेफ भी है। पर चार्ली का प्यार समुंदर के तरफ या फिशरी की तरफ बहुत ज़्यादा होता है, तो इस वजह से अब वो डिसीजन फिक्स कर देता है कि वो फिशिंग ही करेगा, वो किसी की नहीं सुनेगा। दूसरी साइड पर मेबेल की जो फैमिली होती है वो एक मिडिल क्लास से भी नीचे एक टाइप की फैमिली होती है, पर मेबेल खुद के डिसीजंस लेती है और वो अचीव करने के लिए उसको बहुत ज़्यादा तकलीफ में भी जाना पड़ता है, क्योंकि वो अकेली होती है हर एक सिचुएशन में। स्टोरी आगे बढ़ती है जहाँ पर हमें पता चल जाता है कि अब उसके टॉम के पिताजी की शिप उसके पास चली जाती है और चले आने के बाद हमें पता चल जाता है कि वो फिशरी करने के लिए कैनेडियन बॉर्डर में घुस जाते हैं। घुसने के बाद वहाँ पर कुछ पुलिस आकर उस शिप पर कब्जा करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो कैनेडियन बॉर्डर पे घुसे थे फिशरी करने के लिए। तो वहाँ पर आकर वो अपने बोट छुड़ाते हैं, पर उसके ऊपर बहुत ज़्यादा डेप्थ हो चुका था, क्योंकि उसको कुछ ना कुछ करके वहाँ से उस डेप्थ को पे करना था, क्योंकि वही एक ज़रिया था उसकी लाइफ आगे बढ़ाने के लिए। तो टॉम बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है। दूसरी साइड पर चार्ली भी उसके साथ हर टाइम हर बार वही कर रहा होता है। तो अपने डेब्ट पे करने के लिए अब वो एक जरिया लेते हैं जिसका नाम था ड्रग्स के बारे में छानबीन करना या उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन निकालना। वहाँ पर एक लॉर्ड आता है जो गैंगस्टर होता है, वो आकर उनको एक प्रपोजल देता है जहाँ पर एक अमाउंट ऑफ एक कंसाइनमेंट थी जो ओशन में फ्लोट कर रही थी, उसकी लोकेशन सब कुछ डिटेल्स वो देता है और वहाँ से उस कंसाइनमेंट को उठाकर सिर्फ उस गैंगस्टर लॉर्ड के पास लेके आना होता है। तो उनको बहुत अच्छा फील करता है और बहुत ज़्यादा अच्छे पैसे भी मिल रहे थे, बहुत ज़्यादा वही करते हैं। उस उस कंसाइनमेंट को लेकर जब वो आ रहे थे तब उस उनकी कंसाइनमेंट ही चोरी हो गई थी। तो वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन में चले थे कि उनकी कंसाइनमेंट बहुत ज़्यादा महंगी थी और उससे पैसे भी मिलने वाले थे। स्टोरी आगे बढ़ती जहाँ पर लॉर्ड उनके घर पे चल जाकर थ्रेटन कर रहा होता है उनके लोगों को, जैसे उसके पत्नी को, बच्ची को। तो ये सब कुछ होते हुए वो नहीं देख सकता। दूसरी साइड पर उसके पिताजी के बारे में भी उसे पता चल जाता है, जहाँ पर उसके पिताजी को कैंसर लास्ट स्टेज हुआ था, उसको भी हेल्प करके उसको सॉर्ट आउट करना था। अब स्टोरी आगे बढ़ती है जहाँ पर उसको दूसरा कंसाइनमेंट के बारे में पता चल जाता है कि दूसरा कंसाइनमेंट वो लेके आ सकते हैं। दूसरे कंसाइनमेंट को लेने के लिए जब वो चले जाते हैं तब भी उनके साथ वही होता है, कुछ लोग आकर पुलिस की बेस में आकर उनको लूट लेते हैं। अब गैंगस्टर उनको क्लियर कर देता है कि तुम्हारे ही गैंग में कोई तो मोल है, तो वो मेबल के ऊपर चार्ज करते हैं क्योंकि उन्होंने उनके ग्रुप को उसने अभी ज्वाइन किया था। मेबल को थ्रेटन करते पर मेबल के पास से कुछ नहीं मिलता। अब उनको पता चल जाता है कि ये सब कुछ उनकी एक साथी ने किया था जो एडिक्टेड होता है उस सैंपल की वजह से। अब हमें पता चल रहा है कि स्टोरी आगे बढ़ती है और आगे बढ़ते बढ़ते उसके पिताजी के बारे में पता चलने के बाद पिताजी उसके साथ देने के लिए आते हैं। पिताजी गन लेकर उस गैंगस्टर को ही ख़त्म कर देते हैं और वो खुद जेल जाते हैं और उसकी बोट और जो भी उसका बिजनेस है वो अपने बेटे को देकर चले जाते हैं। इससे हमें पता चलता था कि उसके पिताजी वैसे भी कैंसर से मरने वाले थे और अब वो उस जो सिक्योरिटी है खुद की उसके ऊपर भरोसा नहीं कर रहे थे। उनका लास्ट टाइम आ, आया था।
थैंक्स वीडियो पूरा देखने के लिए। Next hot and spicy video के लिए कल मिलते हैं। Same time same channel but different subject के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.